मेरे प्यारे दोस्तों को छठ पूजा की हार्दिक शुभकामनाएँ। बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आपका अपने YouTube channel Ratan Baisa ki Rasoi में। तो जैसे कि आप सबको पता ही है, छठ पूजा आने वाली है और छठ पूजा पे जो सबसे स्पेशल प्रसाद होती है ठेकुआ, उसकी रेसिपी लेके आए हैं। आप देख पा रहे हैं कितने खस्ता और कितने क्रिस्पी बने हैं। हम आपको सही नाप तोल और सही तरीके से बनाना बताएंगे। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद में बेल प्रेस करना ना भूलें दोस्तों, और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। तो वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे ले लेंगे एक बाउल और बाउल के अंदर हम डाल देंगे गेहूं का आटा। तो एक कप प्लस आधा कप यानी कि डेढ़ कप हमने यहाँ पे गेहूं के आटे को छान के ले लिया है। आप चाहो तो एक कप गेहूं का आटा और आधा कप जो है मैदे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। मैं इसे बिल्कुल हेल्दी तरीके से बना रही हूँ, इसलिए मैंने सारा गेहूं का आटा यहाँ पे ले लिया है। डाउट है तो कमेंट बॉक्स में आप शेयर कर सकते हैं। अब हम यहाँ पे डालेंगे desiccated coconut, यानी कि जो सूखा नारियल होता है उसे आप कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। इसका पाउडर भी आपको मार्केट में बहुत ही आसान से मिल जाएगा। तो दो चम्मच भर के मैंने इसे इसके अंदर ऐड कर दिया है। एक छोटा चम्मच हम यहाँ पे इलायची का पाउडर ऐड कर देंगे और इन सारे ingredients को जो है बहुत ही अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसके अंदर मोइन के लिए डाल देंगे शुद्ध देसी घी। तो मैं यहाँ पे दो टेबलस्पून के करीब जो है घी का इस्तेमाल करूँगी। घी जो है आपको थोड़ा-थोड़ा ऐड करना है, अगर ज़्यादा घी हो जाएगा तो ये जो है फट जाएंगे, तो सही नाप से बनाना ज़रूरी है। तो ये देखिए इस तरह से हम दोनों हथेलियों के बीच में या फिर एक हाथ से ही अच्छे से रब करके जो है घी को आटे के अंदर अच्छे से मिक्स करके इसे तैयार कर लेंगे। मोयन चेक करने के लिए हम आपको एक तरीका बताते हैं कि इस तरह से आटे को उठाइए और इस तरह से मुट्ठी बांधिए। ये मुट्ठी बंध रही है, इसका मतलब इसके अंदर मोयन जो है एकदम परफेक्ट है। इससे बहुत ही खस्ता और क्रिस्पी बनेंगे। अब हम यहाँ पे डालेंगे एक चौथाई कप के करीब जो है चीनी, जो हम चाय में इस्तेमाल करते हैं साबुत चीनी, उसी का इस्तेमाल किया है। इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। आप इसकी जगह पे पिसी हुई चीनी या फिर गुड़ को तोड़ के भी ऐड कर सकते हैं, या फिर गुड़ जो पाउडर फॉर्म में मिलता है उसका भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं। अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी छिड़काव करके इसका हार्ड सा डो तैयार करेंगे। ज़्यादा पानी यहाँ पे ऐड नहीं करना है क्योंकि इसका डो जो है हार्ड सा रहता है। तो आप देख पा रहे हैं इसके क्रैक्स दिख रहे हैं, इसका मतलब हमारा डो जो है हार्ड सा गूंथ के हमने यहाँ पे तैयार कर दिया है। इंग्रेडिएंट सारे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे दोस्तों। तो अब हम क्या करेंगे ना, छोटे-छोटे इसके लड्डू बना लेंगे। फिर हम इसको बिना सांचे के बना रहे हैं, तो हम आपको आज बहुत सारे तरीके बताने वाले हैं कि आप बिना मोल्ड और बिना सांचे के भी घर पे बहुत ही आसान से ये ठेकुआ बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगी ना, इस तरह से सारे बॉल बना के तैयार कर दूँगी ताकि ये जल्दी से फटाफट हो जाए। ये देखिए इस साइज़ के बॉल्स जो हैं आपको बना लेने हैं। अब हम एक बॉल उठाएंगे और इस तरह से दोनों हथेलियों के बीच में थोड़ा सा प्रेस करके पेड़े का शेप दे देंगे।
आप देख पा रहे हैं इसकी थिकनेस जो है दोस्तों इस तरह की रहनी चाहिए। ये ज़्यादा पतले नहीं होते हैं और इसके क्रैक्स दिख रहे हैं, इसका मतलब हमने डो जो तैयार किया था और इसके अंदर सही नाप तोल से सारे ingredients डाले हैं, इसीलिए इसके क्रैक्स आए हैं। तो घबराना नहीं है, इस तरह से क्रैक्स इसके रहते ही हैं। अब इस तरह से मैंने एक डिज़ाइन बना ली है। अब मैं थोड़ा सा डो उठा के इसको सिलेंड्रिकल शेप दे दूंगी और इससे मैं बना दूंगी एक पत्ता यानी कि लीफ। मार्केट में बहुत ही अलग-अलग तरह के सांचे मिलते हैं और एक टूथपिक लीजिए और इस तरह से पत्ते का शेप दे दीजिए। आप अपनी क्रिएटिविटी से चाहे जैसे ठेकुआ बना सकते हैं या फिर इसे बड़ा सा रोटी के जैसे बेल के छोटी सी ग्लास या कटोरी से कट करके भी आप जो हैं बना सकते हैं। तो टूथपिक की हेल्प से ये देखिए मैंने और एक दूसरा तैयार कर दिया है। अब हम लेंगे जिसे हम फ्राई करके निकालते हैं, उसका इस्तेमाल किया है करछी का। तो इस तरह से उल्टा रख के इसे प्रेस करेंगे तो आप देख पा रहे हैं इसके ऊपर इस तरह से बहुत ही प्यारी सी डिज़ाइन आ चुकी है। तो इसी तरह से मैंने सारे ठेकुए बना लिए हैं। और एक सिंपल तरीका बताते हैं कि फोक को इस तरह से उठाइए और इस तरह से आप जो है इसके ऊपर डिज़ाइन बना लीजिए। तो ये देखिए कितनी शानदार लग रही है। अब मैंने गैस पे तेल रख दिया है। तेल को हमें थोड़ा सा गर्म कर लेना है। जैसे ही हम डो डालेंगे तैर के ऊपर आएगा, इसका मतलब तेल बहुत ही अच्छे से गर्म हो चुका है। गैस की फ्लेम को लो कर देना है। इसमें बहुत ही सावधानी वाली बात है कि गैस की फ्लेम को लो रखिए और फिर इन सारे ठेकुआ को जो, जो है आपको पकाना है। आप देख पा रहे हैं ज़्यादा तेल गर्म नहीं होना है। अगर ज़्यादा तेल गर्म होगा तो ये ऊपर से ब्राउन हो जाएंगे और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो गैस की फ्लेम को एकदम लो रखिए। सारे ठेकुआ फ्राई करते समय खास करके इस बात का ध्यान रखिए और इन्हें पलटते समय भी बहुत ही सावधानी रखिए। तो इसे ऐसे ही छोड़ दिया था। आप देखिए एक लेयर सेट हो चुकी है। अब हम स्पून की हेल्प से इसे किनारों पे लाएंगे और हल्के हल्के हाथों से एक एक करके इन्हें पलट देंगे, क्योंकि इसके अंदर हमने चीनी डाली है और मोयन बहुत ही अच्छा डाला है तो बहुत ही खस्ता है। तो ये क्या होंगे ना, तेल में जो है बिखर जाएंगे अगर एक साथ आप पलटने जाएंगे। तो एक लेयर सेट होने के बाद में आपको धीरे-धीरे हल्के हाथों से इस तरह से अलटते पलटते हुए सुनहरा कलर आने तक आपको जो है इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है। ये देखिए इसके ऊपर आपको हल्के हल्के ब्राउन स्पॉट्स दिख रहे हैं। तो ये हमने ठेकुआ जो फ्राई करके ले लिए हैं। गैस की फ्लेम बिल्कुल लो रखिए, हम बार-बार बता रहे हैं। इससे क्या होगा ना, लो रख के फ्राई करेंगे ना तो बाहर से एकदम खस्ता बनेंगे और अंदर से सॉफ्ट बनेंगे। तो ये देखिए मैं इसे इसी तरह छन्नी में छोड़ रही हूँ ताकि इसमें जो एक्स्ट्रा तेल है वो भी निकल जाएगा और ये गर्म है तो सॉफ्ट होते हैं, ठंडे होने के बाद में ये एकदम क्रिस्पी हो जाएंगे। तो इसी तरह से मैंने सारे ठेकुआ को जो है फ्राई करके ले लिया है। तो ये हमारे छठ पूजा के प्रसाद के लिए ठेकुआ बनके तैयार हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।